हेलो एवरीवन, सो स्वागत है आपका अपने YouTube channel Vinod learning hub पर। दोस्तों आज की वीडियो में मैं आपको HPPGT Hindi B.Ed portion का सॉल्यूशन देने वाला हूं, जो आपका आज 7 अप्रैल को एग्जाम हुआ है। इसके मैं आपको आंसर की प्रोवाइड कराने वाला हूं। और दोस्तों I guaranteed की 20 में से 19 या 20 के 20 क्वेश्चन जो है ये सही होने वाले हैं, इसलिए आप बिलीव कर सकते हैं, पूरी वीडियो देख सकते हैं। हमारा पहला क्वेश्चन यहाँ पे, the Jain epistemology consider a 5 stage hierarchy of knowledge, which of the following is the proper order of different level of knowledge is option C इसका जो बिल्कुल सही रहने वाला है। हिंदी वाले जिन्होंने हिंदी में पढ़ना है वो आप यहाँ दे सकते हैं कि इस तरह से हिंदी में, और ऑप्शन सी इसका सही रहने वाला है। क्वेश्चन नंबर 2 है आपका, epistemology is the branch of philosophy which deals with the theory of what knowledge, यानी ज्ञान इसका सही आंसर रहने वाला है। दोस्तों एक चीज मैं आपको बता दूं, जितने भी यहाँ पे क्वेश्चन पूछे गए ना, जो मैंने आपको नोट्स प्रोवाइड कराए थे बीएड पोर्शन के, ओनली 150 के हिंदी मीडियम में प्रोवाइड कराए थे मैंने, और इंग्लिश मीडियम में 300 के मैंने प्रोवाइड करवाए थे। इसमें जो है 300 के इसलिए थे क्योंकि यहाँ पे जो है वो थोड़ा कंटेंट जो है ज़्यादा था। अब अगर मैं बता दूँ आपको, इस नोट्स से आपके डायरेक्ट 13 या 14 क्वेश्चन पूछे गए हैं, और ये नोट्स कोई ऐसा नहीं था कि पूरी बुक थी, एक शॉर्ट फॉर्म में कंटेंट था, और 13 से 14 क्वेश्चन जो है इससे आ गए, डायरेक्ट पूछे गए हैं। अगर किसी ने ये नोट्स परचेज करने होंगे तो इस पर आप डिस्काउंट में आपको दे सकता हूँ, चाहे इंग्लिश मीडियम हो, इंग्लिश मीडियम के मैं आपको 200 के दूंगा और हिंदी मीडियम के मैं आपको ओनली 100 के नोट्स ये दे सकता हूँ। 13 to 14 question अगर आपको मैच नहीं होंगे तो मैं आपके पैसे जो है रिफंड कर दूंगा, ठीक है। अब रही बात यहाँ पे 6 क्वेश्चन की, 6 क्वेश्चन जितने यहाँ पे पूछे गए ना इस पेपर में, वो पूछे गए साइकोलॉजी से डायरेक्ट क्वेश्चन। और अगर मैं साइकोलॉजी की बात करूं, साइकोलॉजी के लिए मैंने टेट और सीटेट के लिए नोट्स बनाए हैं। पहले वो हैंड रिटन बनाए थे, फिर मैंने इस तरह से उनको प्रिंट किया हुआ है। प्रिंट करके वो जैसे मान लो आपकी ये एक स्लाइड है, इस तरह से वो जो है 32 स्लाइड है उस नोट्स की, 32 स्लाइड है, और उससे 6 क्वेश्चन जो डायरेक्ट पूछे गए हैं। और अगर आपने 32 भी नहीं पढ़ना होगा तो इसी 32 में से आपकी 4 स्लाइड ऐसे है जिसमें मैंने रिवीजन डोज का नाम दिया हुआ है। रिवीजन डोज मतलब कि उसमें जितने भी वो साइकोलॉजी के नोट्स है, यहाँ पे मैंने वो समअप कराया हुआ है उनको, जो है वो मतलब जो है उनके साइंटिस्ट डिस्कवरी वगैरह थ्योरी जो भी है उनको 4 पेज में समअप कराया हुआ है। अगर आप ये 4 पेज पढ़ लोगे तो ये 6 क्वेश्चन जो वहाँ से डायरेक्ट आए हैं। अगर आपको ये 6 क्वेश्चन वहाँ से डायरेक्ट नहीं मिलेंगे तो भी आपके पैसे जो रिफंड कर दिए जाएंगे। अगर मैं उन नोट्स की बात करूँ, उन नोट्स की जो 250 कॉस्ट है, किसके लिए, जो टेट और सीटेट की तैयारी कर रहे हैं, बट जो पीजीटी की जिनका एग्जाम है और जिन्होंने वो 6 क्वेश्चन सॉल्व करने हैं, तो उनके लिए मैं भी ये नोट्स भी ओनली जो है वो 150 के दे सकता हूँ, ठीक है। अगर किसी को फाइनेंशियल प्रॉब्लम है तो उसको मैं ओनली ये भी 100 के जो है ये नोट्स भी प्रोवाइड करवा दूंगा, ठीक है। सो इसके अलावा अब हम जो है बात करते हैं यहाँ पे क्वेश्चंस की। मैं आपको आगे बताऊंगा कि कौन से क्वेश्चन जो है किस नोट से पूछे गए, साइकोलॉजी से किस टाइप के क्वेश्चन जो है पूछे गए।
थर्ड हमारा जो है, who said this education is man making, it is that by which character is formed, strength of mind is increased, intellect is expanded and by which man can stand on his own feet. ये किसने कहा था आपका? जो ये थर्ड का जो आंसर है आपका वो है ए, विवेकानंद। फिर आपका फोर्थ है, which statement are true as per Buddhist philosophy. Buddhist philosophy के अकॉर्डिंग जो है आपका ये स्टेटमेंट जो है वो डी बिल्कुल सही है, जिसमें सेकंड, थर्ड और फोर्थ जो है ये सही कहा गया है। ठीक है दोस्तों, हिंदी में आप देख सकते हैं, स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, किसी को पीडीएफ चाहिए होगी तो व्हाट्सएप कर सकते हैं, आपका जो मेरा नंबर है वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएगा। ठीक है, फिफ्थ क्वेश्चन आपका, which one of the following combination gives a correct reason for including philosophy of education in teacher education curriculum. तो जो फिफ्थ का आंसर है दोस्तों वो है आपका बी। ठीक है, उसके बाद है आपका यहाँ पे सिक्स्थ बी अगर मैं बताऊँ आपका ए इसका आंसर रहने वाला है। ठीक है, जिसमें आपकी स्टेटमेंट बी सी ई जो सही रहने वाली है। उसके बाद आपका यहाँ पे question number sixth, which of the following reflect the stance to be taken by a teacher advocating extensional education. Sixth का जो दोस्तों आंसर रहने वाला है यहाँ पे once again B, value are subjective and personal, ये इसका जो आंसर रहने वाला है। फिर सेवन्थ है आपका, the ultimate purpose of Gandhian education is the, इसका अल्टीमेट पर्पज क्या था आपका? सेवन्थ का जो आंसर है आपका वो क्या है आपका, प्रमोशन ऑफ ह्यूमन बींग्स, इसका जो सही आंसर बिल्कुल सही रहने वाला है। दोस्तों एट्थ क्वेश्चन है आपके, free and compulsory education was recommended by, तो जो एट्थ का आंसर है दोस्तों वो क्या है आपका, ये आप सभी को भी पता होगा, कोठारी कमीशन, यानी आपका ऑप्शन सी। नाइन्थ है आपका, which combination of the following factors tends in slow down the progress in education in India. तो जो नाइन्थ का जो दोस्तों आप आपका आंसर है आपका वो है डी। डी बोले तो आपका सेकंड, फोर्थ, फिफ्थ और सिक्स्थ आपकी जो स्टेटमेंट है आपकी वो सही रहने वाली है। ठीक है, उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपका 10th, which of the following is not a principle of development. 10वें का जो आंसर है यहाँ पे वो है आपका C, principle of proceeding from specific to general. ये जो है वो डेवलपमेंट का एक प्रिंसिपल नहीं है। ये भी क्वेश्चन कहाँ से आया आपका, साइकोलॉजी से डायरेक्ट पूछा गया है, पहला ही स्लाइड आपका वहाँ पे आपको ये क्वेश्चन मिलने वाला है। ठीक है, और इस टाइप के अदर क्वेश्चन जो आपको अदर स्लाइड में मिलेंगे। और यहाँ पे एक क्वेश्चन पीछे पूछा गया था वो भी आपका उस साइकोलॉजी के नोट से पूछा गया है। ये भी आपका यहाँ पे जो है वो नाइन्थ भी साइकोलॉजी के नोट से पूछा गया है, एट्थ भी आपका साइकोलॉजी के डायरेक्ट नोट से पूछा गया है। और आगे आपके और क्वेश्चन आने वाले हैं 4 से 5 जो वहाँ से पूछे गए। मैंने आपको I think जो है यहाँ पे 10th बता दिया है। 11th है आपका यहाँ पे, Archimedes found the solution of his problem when he was in his bath tube, this will come under this step of process of creativity. ये भी क्वेश्चन जो है आपका साइकोलॉजी वाले नोट से आपको मिलने वाला है। 11th का जो यहाँ पे आंसर है दोस्तों वो है आपका सी, एलिमिनेशन।
उसके बाद आपका यहाँ पे पायोनियर ऑफ फंक्शनलिज्म, ये जो बिल्कुल आपका साइकोलॉजी के नोट्स ये क्वेश्चन भी पूछा गया है आपका, इसका जो आंसर है आपका वो विलियम जेम्स। ये जो इस टाइप के मैंने आपको क्वेश्चन बताया ना, मैं उस साइकोलॉजी नोट्स के जो रिवीजन डोज की बात कर रहा हूँ, जो ओनली 3 पेजेस में, सॉरी 4 नहीं, ओनली वो रिवीजन डोज 3 पेजेस में लिखा हुआ है, बट उसमें एक पेज में कम से कम जो है वो 20 या 22 जो है वो नेम होने, तो 20-22 टोटल आपको मानो कि आपने 50 से 60 नाम पढ़ने हैं और आपका काम जो है उससे बन जाएगा, ठीक है दोस्तों। तो ये आपका 12th का आंसर था, ठीक है। अब देखते हैं हम यहाँ पे 13 की बात करें यहाँ पे दोस्तों, which is the most effective reinforcement schedule according to operant conditioning theory of learning for stable learning। ये भी इसका भी जो क्या आंसर है, इसका भी सी है। ये भी कहाँ से आया है, साइकोलॉजी के नोट से आया हुआ है। मैंने आपको 6 क्वेश्चन बताए थे, I think 6 से ज़्यादा क्वेश्चन आए हैं यहाँ पे, 6 से लेकर 8 के बीच क्वेश्चन जो है वो साइकोलॉजी वाले नोट्स से आए हैं। बाकी जो मैंने आपको बीएड के नोट्स प्रोवाइड कराए हैं वहाँ से भी आपके जो है 12 के करीब क्वेश्चन आए हैं, ठीक है। और एक से दो क्वेश्चन है जो मैं इन दोनों के नोट्स से बाहर आया होगा, ये तो फैक्चुअल बात है, ऐसा नहीं कि पूरा नोट से आया होगा। 1 से 2 क्वेश्चन हो सकता है कि वैसे स्टेटमेंट में आप दे सकते हैं, डायरेक्ट क्वेश्चन तो बाहर कुछ भी नहीं आया हुआ है, थोड़ा स्टेटमेंट घुमा के जो है वो नोट्स से बाहर आप मान सकते हैं। अगर आपने नोट्स पढ़े होंगे तो उन नोट्स से आप जो है आराम से ये सॉल्व कर सकते हैं। सो नेक्स्ट हमारा यहाँ पे question number 14, in Hull's reinforcement theory which of the following was postulated as interval variable। तो 14 का यहाँ पे जो आंसर रहने वाला है वो है आपके यहाँ पे डी, यहाँ पे एक्साइटेटरी पोटेंशियल। 15 है आपका Rorschach ink blot test consist of, 15 का जो यहाँ पे आंसर है दोस्तों वो है आपका यहाँ पे सी, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे जो आपका है वो है 16, which of the following is not a defence mechanism। 16 का जो आपका आंसर है यहाँ पे वो है आपका एसोसिएशन। एंड then आपका उसके बाद है आपका 17 आपका the internship program in teacher education has been provided to help। 17 का है दोस्तों आपका यहाँ पे B, student teacher in the training program. And then the 18 क्या है आपका यहाँ पे, which of the following institution is directly responsible for the professional growth of school teacher in India, that is I think NCERT यहाँ पे 18 का यहाँ पे ए। नाउ अब यहाँ पे 19, Sarva Shiksha Abhiyan adopted which of the following। तो जो इसका आंसर रहने वाला दोस्तों वो है आपका यहाँ पे बी, जीरो रिजेक्शन पॉलिसी जो है वो सर्व शिक्षा अभियान के अंदर जो है आता है। इसके बाद आपका यहाँ पे लास्ट क्वेश्चन that is 20, थोड़ा ये क्वेश्चन जो है फ्लक्चुएट हुआ है। 20 यहाँ पे क्वेश्चन बोल रहा है which of the following have been defined as performance indicator for assessment and accreditation of institution of NAAC। तो इसका जो आंसर रहने वाला है यहाँ पे दोस्तों वो है आपका यहाँ पे ऑप्शन D, C D E only, C D E only जो है इसके अंदर यहाँ पे आने वाला है। तो दोस्तों ये थे आपके यहाँ पे जो है वो कंप्लीट आंसर B.Ed portion के। मैंने आपको बता दिया है कि कौन से क्वेश्चन यहाँ पे कहाँ से पूछे गए हैं। अगर मैं अपने नोट्स की बात करूँ, मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया है कि अब मैं आपको अच्छे से डिस्काउंट में नोट्स दे रहा हूँ। आप कॉन्टैक्ट कैसे कर सकते हैं यहाँ पे 9805032252 पे आप व्हाट्सएप मैसेज कर सकते हैं। जिनको नोट्स चाहिए होंगे कृपया करके वही जो व्हाट्सएप मैसेज करिएगा, क्योंकि मेरा खुद का भी एग्जाम है तो थोड़ा शेड्यूल बिजी है। ये आप लोगों के लिए मैं यहाँ पे जो है वो सेवाएं दे रहा हूँ। तो दोस्तों so this is all about today. Thanks for watching. धन्यवाद।